कि crypto कॉइन्स हमें एक अपॉर्चुनिटी देता है कि हम जो छोटे इन्वेस्टर हैं या फिर हमारा जो छोटा इन्वेस्टमेंट है उससे एक तगड़ा मासिव लेवल का रिटर्न ले पाए। एंड इसी उम्मीद से हम crypto मार्केट में एंट्री या फिर crypto कॉइन्स की होल्डिंग्स बनाते हैं। काफी सारे लोगों से हमने ये भी सुना है कि नहीं crypto कॉइन से मैंने मतलब सुना भी है, देखा भी है हमारे दोस्त लोगों से, मैक्सिमम हम से ज्यादातर जो इन्वेस्टर है किसी ना किसी फ्रेंड के थ्रू ही crypto मार्केट में यहाँ पर आए हैं कि उसने ये किया, उसने इतना इन्वेस्टमेंट किया, उसने वो किया एंड उस लेवल का उसने प्रॉफिट जनरेट किया through and via crypto currency and दो चार सालों के अंदर उसने अच्छा खासा करोड़ों रुपए भी बना, लखपति भी बन गया एंड अच्छा खासा उसके लाइफस्टाइल भी सेट हो गया। एंड सेम मेंटेलिटी के साथ हम आज भी crypto करेंसी में इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं कि आज के टाइम पे हम थोड़ा बहुत इन्वेस्टमेंट करेंगे या फिर इन द सेंस हम आज के टाइम पे हजार, दो हजार, पांच हजार, दस हजार, पचास हजार, एक लाख तक लगाएंगे एंड अच्छा खासा तगड़ा रिटर्न आने वाले दो तीन चार सालों के अंदर लेंगे। आज आज के वीडियो में दोस्तों इसी टॉपिक पे बात करेंगे। इसके साथ बात करने वाले हैं Shiba Inu and FLOKI Inu. जी हाँ दोस्तों, अगर FLOKI INU का सप्लाई एक ट्रिलियन हो जाए तो क्या हो सकता है, FLOKI INU का प्राइस कहां तक जा सकता है। सेम थिंग हम बात करेंगे, क्या पॉसिबल है आज के टाइम पे भी क्या जो Shiba Inu है उसका सप्लाई एक ट्रिलियन हो सकता है, क्या Shiba Inu का सप्लाई एक ट्रिलियन हो गया तो Shiba Inu से कितना रिटर्न मिल सकता है, कितना यहाँ पर बेनिफिट हो सकता है, हर एक डिटेल में यहाँ पर बात करेंगे। इससे पहले हम बात करेंगे यहाँ पर बिटकॉइन की, the father of the bitcoin या फिर the mother of the bitcoin या फिर बात करूंगी the founder of the crypto currency bitcoin and the king of the crypto currency bitcoin. अगर बिटकॉइन का सप्लाई एक ट्रिलियन होता है तो आज के टाइम पे बिटकॉइन का वैल्यू क्या होता है, बट उससे पहले कुछ इंपॉर्टेंट चीजें के ऊपर बात कर लेते हैं, कुछ पॉजिटिव न्यूज देख लेते हैं जैसे उसके बाद हम आगे डिस्कशन कर सकते हैं।
Under the Indian presidency, and a global consensus is emerging on the same. The presidency will support the IMF and the FSB, in, and FSB is also setting the contours of the regulatory framework for a globally coordinated approach to crypto assets. So the presidency, with the support of IMF and the FSB, is setting these contours. The IMF and FSB synthesis paper, about which I've spoken to the media earlier, including a roadmap. On that, I just want to give my observation. This synthesis paper delves into how the policy and regulatory frameworks developed by the IMF and the FSB, alongside the other standard-setting bodies, will fit together and interact with each other. This paper is now available in the public domain for all of you all to see.
तो जैसे कि आपने देखा, हमारे फाइनेंस मिनिस्टर या फिर निर्मला सीतारमण जी की बात करूंगा तो काफी बोल्ड एंड पॉजिटिव स्टेटमेंट दे रहे हैं कंटिन्यूअसली। एंड ये जो जी ट्वेंटी प्रेसिडेंसी मीटिंग इस बार इंडिया में कंडक्ट हुआ कल एंड आज भी होने वाला है, तो इसमें भी crypto करेंसी को लेके मतलब द फ्यूचर अगर आप बात करोगे crypto करेंसी है, ये डेफिनेटली कुछ चीजें हैं। एंड अगर आप देखोगे यहाँ पर सबसे पहले मैं आपको कुछ डेटा दिखा देता हूं, तो स्टॉक मार्केट पे लेके चलता हूं आपको, ये डेटा देख लीजिए। स्टॉक मार्केट का करंट वैल्यू अगर हम देखेंगे ग्लोबली, अगर टोटल स्टॉक मार्केट का वैल्यू देखोगे तो 112 ट्रिलियन डॉलर का स्टॉक मार्केट का वैल्यूएशन है आज के टाइम पे। ये आप देख सकते हो एज जुलाई 2023। तो मान के चलो अभी 112 ट्रिलियन का मार्केट कैप है स्टॉक मार्केट। ग्लोबली अगर आप देखोगे तो एक बूम किया है स्टॉक मार्केट। बड़े बड़े इन्वेस्टर या फिर बात करूं कंपनीज या फिर जो भी है स्टॉक पे डेफिनेटली पैसा लगाते हैं। एंड सेम थिंग हमें crypto करेंसी पे होता हुआ दिख सकता है बहुत न्यूअर फ्यूचर। एंड मैं आपको और एक डेटा यहां पर दिखा देता हूं। आज से अगर हम लगभग 30 से 33 साल पीछे चलेंगे, यानी को उन्नीस सौ नब्बे पे चलेंगे, तो 1990 पे दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हो 1990 को यहाँ पर लगभग स्टॉक मार्केट का वैल्यूएशन था, आप देख सकते हो ये स्टॉक मार्केट का। तब global stock market I think so उतना फला फूला नहीं था, बट उस टाइम पे अगर मैं कैलकुलेट करूँ तो 2.8 ट्रिलियन यूएस स्टॉक मार्केट का मार्केट कैप था। एंड तब से लेके आज तक यहां पर अगर आप देखोगे, अगर हम बात करेंगे तो स्टॉक मार्केट में काफी बड़ा बूम आया है। एंड सेम थिंग हैपन हुआ था हुआ दिख सकता है दोस्तों हमें crypto मार्केट पे भी। आज के टाइम पे अगर ग्लोबल crypto मार्केट की बात करेंगे तो ग्लोबल crypto मार्केट अभी 1.0 ट्रिलियन यानी कि 1 ट्रिलियन के आसपास है। एंड आने वाले 5, 10, 15, 20 सालों के अंदर ग्लोबल crypto मार्केट में यहाँ पर एक अच्छा बूम आ सकता है, क्योंकि स्टॉक मार्केट का एक भारी कंपटीटर अगर आप देखोगे तो crypto मार्केट है, एंड स्टॉक मार्केट का एक अल्टरनेटिव अगर आप देखोगे तो crypto मार्केट है। सेम थिंग यहाँ पर स्टॉक से भी जो होता है इसी पे भी होता है, बट स्टॉक पे अगर आप देखोगे होल लेवल ग्लोबली एक रूल रेगुलेशन को लेके स्टॉक चलता है एंड हर कंट्री इसको सपोर्ट भी करता है एंड इसको चलाते भी हैं। सेम थिंग यहाँ पर crypto करेंसी पे होता हुआ दिख सकता है, जैसे कि हमने देखा आ, मतलब जी ट्वेंटी कंट्रीज या फिर मैं बात करूं यहाँ पर उसको लेके काफी पॉजिटिव एंड बोल्ड स्टेटमेंट दे रहे हैं कि आने वाले दिनों पे फ्यूचर है crypto करेंसी का। तो डेफिनेटली यहाँ पर 110 ट्रिलियन crypto करेंसी जाएगा या नहीं, बट एक अच्छा खासा फ्यूचर के साथ यहाँ पर ग्रो करने वाला है crypto मार्केट, डेफिनेटली ग्रो करेगा, क्योंकि जब ग्लोबली या फिर पब्लिकली ये चीजें इंप्लीमेंट हो जाएगी, हर एक कंट्री में अपना रूल्स रेगुलेशन को लेके आएंगे crypto करेंसी के ऊपर, तो डेफिनेटली लोगों का जो व्यू ऑफ पॉइंट है crypto करेंसी को लेके, जो डर है, जो पैनिक है, जो कुछ चीजें हैं, अगर रियल रेगुलेशन इंपोज हो गया तो डेफिनेटली ये जो चीजें अच्छी खासी एक बुल सिचुएशन क्रिएट कर सकती है। जैसे कि मैं बात कर रहा था Shiba Inu का एंड FLOKI INU का सप्लाई को देखेंगे एंड उसका फ्यूचर क्या हो सकता है उसको प्रेडिक्ट करेंगे एंड देखेंगे अगर क्या हो सकता है। बट उससे पहले और दो चीज रह गई थी अपडेट देना, तो सबसे पहले ये चीज आप देख लीजिए, मतलब ये जो वीक है अपकमिंग वीक है, इस वीक में अच्छा खासा एक वोलेटिलिटी मार्केट में देखने मिल सकता है, मे भी थोड़ा बहुत डाउनफॉल भी जाता हुआ दिख सकता है, क्योंकि उसको अप्रूवल मिल गया है कि वो अपना जो एसेट है थर्टीन सितंबर के बाद से बेच सकता है, हर एक वीक, हर एक मंथ, हर एक डे। तो जैसे कि देख सकते हो एफटीएक्स के पास टोटल 3.4 बिलियन डॉलर का यहाँ पर एस्टिमेटेड वैल्यू है, जो कि यहाँ पर अगर आप देखोगे अप्रैल महीने में था, एंड जिसमें से कि यहाँ पर जो है हर एक वीक यहाँ पर 200 Million डॉलर का यहाँ पर ये कि सेल आउट कर सकता है, पर वीक 200 Million डॉलर करके निकाल सकता है जब तक ये 3.4 बिलियन डॉलर के crypto का सेल आउट ना कर दे। बट यहाँ पर एक चीज मैं आपको क्लियर कर दूं, लास्ट टाइम जब Binance ने FTX से सिर्फ और सिर्फ 580 Million डॉलर का लिक्विडिटी को खींच लिया था एंड FTX कोलैप्स कर गया। एंड इस तरीके से अगर सेल होते रहा 200, 300, 400 करके एंड कंटिन्यूअसली 3.4 बिलियन तक, तो डेफिनेटली इसका असर गिरेगा। एंड इसके साथ इस वीक में आ, मतलब अगर आप देखोगे तो 13, 14, 20 एंड 28 तारीख को CPI data, PPI data, FOMC meeting and GDP report आने वाला है। तो इस मंथ मार्केट में एक अच्छा खासा वोलेटिलिटी देखने मिल सकता है। तो चलिए हम हमारा मेन कंटेंट की शुरुआत करते हैं Shiba Inu and FLOKI Inu. But उससे पहले एक चीज को मैं आपको दिखा देता हूं, बिटकॉइन। अगर आज के टाइम अगर आप देखोगे बिटकॉइन का प्राइस 25,872 डॉलर के आसपास चल रहा है, लगभग हम लोग मान के चले तो 26,000 के आसपास ये चल रहा है। एंड करंट टाइम में जो बिटकॉइन का मार्केट कैप है उसके अकॉर्डिंग अगर देखेंगे 506 बिलियन डॉलर का मार्केट कैप है। एंड बिटकॉइन का टोटल सप्लाई 21 Million है, आप सभी को पता होगा टोटल सप्लाई 21 Million. एंड सबसे बड़ी बात यहाँ पर हमने बोल्ड स्टेटमेंट देखा है कि सतोशी कुशामा हो, चाहे Babydoge Coin के डेवलपर हो, चाहे दूसरे किसी मीम टोकन या फिर यूटिलिटी कॉइन के डेवलपर हो, वो बर्निंग करना नहीं चाहते। उनका मानना ये है कि बर्निंग करने से कोई ज्यादा इंप्रूवमेंट कॉइन में दिखेगा नहीं एंड अब प्राइस में ग्रोथ आएगा। सिर्फ और सिर्फ होल्डिंग करना है तभी जाके यहाँ पर इन्वेस्टर आएंगे एंड जब यहाँ पर इसको ग्राफ करके रखेंगे तब इसका प्राइस बढ़ेगा। बट आपने कभी सोचा अगर बिटकॉइन का प्राइस बट आपने कभी सोचा बिटकॉइन का प्राइस क्या होता कि आज के टाइम पे अगर बिटकॉइन का सप्लाई ज्यादा होता, मतलब ये तो सिर्फ और सिर्फ 21 Million है, अगर ट्रिलियंस में बिटकॉइन का सप्लाई होता, जी ज्यादा नहीं, यहाँ पर हजारों ट्रिलियंस में हम नहीं चलेंगे, सिर्फ और सिर्फ एक ट्रिलियन में अगर बिटकॉइन का सप्लाई हो जाता आज के टाइम पे होता, तो जैसे कि यहाँ पर मैं बात करूं एक ट्रिलियन में सप्लाई होता तो आज के टाइम के मार्केट कैप के अकॉर्डिंग मान के चले 500 बिलियन डॉलर का बिटकॉइन का मार्केट कैप है, तो एक ट्रिलियन सप्लाई के साथ अगर 500 बिलियन डॉलर का मार्केट कैप होता है तो बिटकॉइन का प्राइस लगभग एक बिटकॉइन का प्राइस ज्यादा नहीं 500 डॉलर के आसपास आता है, जो कि इथेरियम से भी मतलब बहुत नीचे हो सकता था। तो whole game is the supply. मैं आपको यही समझाने की कोशिश कर रहा हूं, चाहे जितने भी डेवलपर जो भी बोले कि बर्निंग से कुछ नहीं होगा, बर्निंग से यह नहीं होगा, अगर बर्निंग से कुछ नहीं होगा तो आपने अपना कॉइन का डिजाइन इस तरीके से क्यों किया एंड इस तरीके से स्टार्टिंग से प्रेजेंट क्यों कर रहे हो कि हमारे पास इतना सप्लाई है, हम लोग इतना बर्निंग कर रहे हैं, हम लोग इतना बर्निंग करेंगे, बर्निंग रिलेटेड अपडेट्स लेके आएंगे, बर्निंग रिलेटेड ट्रांजेक्शन लेके आएंगे, बर्निंग रिलेटेड ब्लॉकचेन लेके आएंगे, उसके थ्रू कॉइन को बाय बैक करेंगे, बर्न करेंगे एंड प्राइस को ऊपर लेके जाएंगे। अगर आपका मोटो ही नहीं है बर्निंग करने का एंड आपको लगता है कि बर्निंग करने से ये सब कुछ नहीं होगा, तो डेटा देख लेते हैं। डेटा क्या कहता है, Shiba Inu का प्राइस क्या हो सकता है एंड FLOKI INU का प्राइस क्या हो सकता है। सो सबसे पहले शिबा आर्मी के लिए ये वीडियो है। शिबा आर्मी वाले थोड़ा यहाँ पर ध्यान से देखिए कि Shiba Inu का प्राइस में क्या ग्रोथ आ सकता है। हम सभी को पता है दोस्तों Shiba Inu लेयर टू सोल्यूशन पे काम कर रहा है, यानी कि दोस्तों Shiba Inu को ब्लॉकचेन है ये लेयर टू सोल्यूशन पे काम कर रहा है। एंड।
Shiba Inu lead developer यहाँ पर आप देख सकते हो कंफर्म किया है कि बर्न पोर्टल यहाँ पर फिर से मतलब चालू करेंगे। पिछली बार जो बर्न पोर्टल था दिस इज द फेल्यूर हो गया Shiba Inu का, एंड फिर से Shiba Inu का बर्न पोर्टल वही तक हम बात करेंगे लेयर टू सोल्यूशन के साथ इंटीग्रेट करके बनाने वाले हैं, जिससे एक अच्छा खासा बूम आने की संभावना यहाँ पर की जा रही है। एंड जैसे कि अगर हम इस पोस्ट की देखेंगे, जैसे कि देख सकते हो Shiba Inu का शिबेरियम ब्लॉकचेन ने अभी सरपास किया है 1.5 बिलियन मतलब ट्रांजेक्शन को कंप्लीट कर लिया है, लगभग 15 लाख से ज्यादा ट्रांजेक्शन कर लिए हैं। एंड Bone लगभग 26 Million यहाँ पर Bone को भी स्टैक कर दिए हैं। एंड अगर आप देखोगे, जैसे कि मैं बात कर रहा था कि ये एक लेयर टू ब्लॉकचेन है, एंड लेयर टू ब्लॉकचेन है तो डेफिनेटली लेयर टू अभी अगर आप देखोगे अच्छा, अच्छा खासा मार्केट कर रहे हैं। And layer two blockchain Shiba Inu के साथ कुछ कंपटीटर भी है, कंपटीटर को देख लेते हैं। जैसे कि देख सकते हो इस वक्त का newly launch layer two blockchain जो कि फेमस हो रहे हैं, जिनमें से कि मैंने आपको काफी सारे वीडियोस पे बताया कि Arbitrum one of the best crypto currency है जो कि लेयर टू सोल्यूशन पे काम कर रहा है, जिसका अगर आप देखोगे यहाँ पर देख सकते हो जो लगभग 303 दिनों से है, अच्छा खासा यहाँ पर इनका ग्रीन सिग्नल के साथ आगे बढ़ रहा है। उसके बाद ऑप्टिमिज्म को अगर आप देखोगे लगभग 119 दिन से है, एंड उसके बाद जेट सिंक्रोनाइज, एंड यहाँ पर आप देख सको बेस्ट, एंड इसके साथ कंपटीटर बन रहा है दोस्तों Shiba Inu जो कि लेयर टू सोल्यूशन यहाँ पर प्रोवाइड कर रहा है। तो डेफिनेटली कंपटीशन मार्केट पे डे बाय डे यहाँ पर बढ़ रहा है, बट Shiba Inu का एक अलग अंदाज है, उसका एक अलग दबदबा या फिर इसका ब्रांड वैल्यू अलग बन चुका है, तो उसको लेके हमें कुछ पॉजिटिव वाइब या फिर पॉजिटिव मूव देखने मिल सकता है। होल लेवल हम सिचुएशन की कैलकुलेट करेंगे या फिर crypto मार्केट की बात करेंगे, जो भी प्रोजेक्ट या फिर जो कंपनीज उस पर इन्वेस्टमेंट करने वाले हैं। अब जैसे कि मैं आपको बात कर रहा था कि Shiba Inu का अगर एक ट्रिलियन सप्लाई हो जाए तो Shiba Inu का प्राइस क्या हो सकता है। तो सबसे पहले यहाँ पर जैसे कि देख सकते हो Shiba Inu का टोटल मार्केट क्या है 4.4 बिलियन, लगभग 4.5 बिलियन मान सकते हो। अगर हम सर्कुलेटिंग सप्लाई मानेंगे तो 589, तो 590 आप मान सकते हो, लगभग 590 ट्रिलियन के आसपास को मान सकते हो। एंड Shiba Inu का ऑल टाइम अगर हम देखेंगे यहाँ पर Shiba Inu का ऑल टाइम मार्केट कैप की अगर हम बात कर लेते हैं तो Shiba Inu अपना ऑल टाइम मार्केट कैप लगभग 45 बिलियन डॉलर को टच किया था। But current market cap Shiba Inu का क्या है, तो जैसे कि मैंने आपको बताया कि 4.5 बिलियन डॉलर का मार्केट कैप है, तो करंट मार्केट कैप पे अगर Shiba Inu का सप्लाई एक ट्रिलियन हो जाए, यानी कि अगर हम बात करेंगे लगभग 99.8% Shiba Inu को अगर बंद कर देते हैं तो Shiba Inu का प्राइस जो अभी चल रहा है 500.5075 पे, तो ये प्राइस हमें बढ़ के जा सकता है 0.0045 अगर Shiba Inu लगभग 99.8% टोकन सप्लाई को बंद कर देता है। एंड ये मुझे किसी भी तरीके से होता हुआ नहीं दिख रहा है कि Shiba Inu कभी एक ट्रिलियन सप्लाई को पहुंचेगा, क्योंकि 99.8% सप्लाई बंद करना it is not a joke, ये कोई जोक वाली बात नहीं है। सपोज मान लीजिए Shiba Inu ने अपना ऑल टाइम हाई को एक बार फिर से टच कर लिया, यानी कि दोस्तों अगर हम बात करेंगे Shiba Inu अपना ऑल टाइम हाई का मार्केट कैप एक बार फिर से अचीव कर लिया है आने वाले छह महीने, आठ महीने, एक साल, दो सालों के अंदर लगभग 45 बिलियन डॉलर का मार्केट कैप अगर Shiba Inu अचीव कर जाता है तो उस टाइम अगर Shiba Inu का 99.8% सप्लाई बंद कर देते हैं तो प्राइस Shiba Inu का क्या हो सकता है। तो, तो प्राइस यहाँ पर जैसे कि मैं बात कर रहा था, अगर Shiba Inu का अगर मार्केट कैप चला जाता है कि 45 बिलियन डॉलर के आसपास ऑल टाइम हाई पे चला जाता है एंड उस टाइम Shiba Inu का 99.8% यानी कि 1 ट्रिलियन का सप्लाई हो जाता है, तो इसका जो वैल्यूएशन वो हो जाए 0.045 डॉलर, जो कि दोस्तों मुझे होता हुआ नहीं दिख रहा है। ऑल टाइम हाई पे जा सकता है, कोई बड़ी बात नहीं है कि ऑल टाइम हाई पे आज नहीं, 2 साल नहीं, 3 साल नहीं, 4 साल नहीं, 5 साल बाद भी चल दे, कोई बड़ी बात नहीं है। बट जो सप्लाई है 99.8% बंद होना, ये किसी भी तरीके से मुझे होता हुआ नहीं दिख रहा है। बाकी आपको क्या लगता है आप कमेंट सेक्शन पे जरूर बताना। बट अभी हम चलते हैं यहाँ पर FLOKI INU को लेके क्या चल रहा है। FLOKI INU का जैसे कि मैं बताया, अगर FLOKI INU का सप्लाई घट जाए, 1 ट्रिलियन हो जाए तो क्या हो सकता है एंड क्या पॉसिबल है FLOKI INU का 1 ट्रिलियन सप्लाई होना। तो FLOKI INU नो डाउट एक अच्छा कम्युनिटी बिल्ड कर रहा है। एंड सबसे पहले अगर यहाँ पर हम बात करेंगे FLOKI INU की, करंट टाइम में दोस्तों FLOKI INU का मार्केट कैप अगर आप देखोगे 172 Million, मार्केट, मार्केट कैप में कुछ वैल्यू है ही नहीं, बहुत छोटी सी मार्केट कैप लेके बैठा है FLOKI Inu. And FLOKI Inu अगर आप ग्लोबली बात करोगे तो आज के टाइम पे FLOKI INU का रैंक ही कम है। अगर आप ग्लोबली सीएमसी के अकॉर्डिंग देखोगे तो वॉल्यूम के अकॉर्डिंग 28th रैंक पे है, ठीक है। अब जैसे कि मैंने बताया वॉल्यूम के रैंक में, दैट मींस कि ट्रेडिंग FLOKI INU पे कंटिन्यूअसली चल रहा है। तो FLOKI INU ने फरवरी महीने में लगभग 18 फरवरी 2023 को, अ, मार्केट कैप अचीव किया था 490 Million डॉलर, 490 Million डॉलर का market cap in the sense मान के चल सकते हैं कि 500 Million डॉलर का मार्केट कैप को FLOKI INU ने अचीव कर लिया था। एंड FLOKI INU एक बार फिर से अगर 500 Million डॉलर का मार्केट कैप को अचीव कर जाए एंड सप्लाई अगर FLOKI INU का 1 ट्रिलियन हो जाए घटके, जो कोई बड़ी बात नहीं होगी क्योंकि FLOKI INU का अगर टोटल सप्लाई की बात करेंगे तो 10 ट्रिलियन है एंड 10 ट्रिलियन में नियर अबाउट 10 ट्रिलियन है, 10 ट्रिलियन में अगर 90% FLOKI INU को सप्लाई से हटा देते हैं तो यहां पर हमको सिर्फ और सिर्फ 1 ट्रिलियन बैलेंस में दिखेगा। एंड अगर यहाँ पर बात करूं FLOKI INU का जो मार्केट कैप है आज के टाइम पे अगर आप देखोगे तो यहाँ पर आप देख सकते हो 172 एंड 172 Million से 1 बिलियन मार्केट कैप अचीव करना, अपना ऑल टाइम हाई का रिकॉर्ड ब्रेक करना या फिर आने वाले बुल रन पे मतलब 200-150 Million से 1 बिलियन जाना कोई बड़ी बात नहीं होगी क्योंकि मार्केट कैपिटलाइजेशन अभी FLOKI INU पे है नहीं। तो अगर मार्केट कैप नहीं है तो ये Chance है कि FLOKI INU का मार्केट कैप बढ़ सकता है, 500 Million डॉलर जा सकता है या फिर हम बात करेंगे 1 बिलियन डॉलर भी जा सकता है। अगर FLOKI INU नियर फ्यूचर कभी भी 1 साल 2 साल बाद 1 Million डॉलर का मार्केट कैप को अचीव कर जाता है एंड उस टाइम अगर FLOKI INU का सप्लाई 90% बंद कर देते हैं या फिर, आ, जो भी हो FLOKI INU का सप्लाई धीरे धीरे बंद करके 90% बंद कर देते हैं तो 1 ट्रिलियन सप्लाई के साथ अगर हम देखेंगे FLOKI INU अगर 1 बिलियन डॉलर का मार्केट कैप भी अचीव कर जाता है तो उसका प्राइस जाएगा दोस्तों अभी जैसे कि आप देख सकते हो 0.4017, तो वहां पर 0.201 पे चला जाएगा। एंड 0.201 इन द सेंस अगर हम पैसे में कैलकुलेट करेंगे तो लगभग 8 से 9 पैसे का वैल्यूएशन के साथ आपको ये जो FLOKI INU दिख सकता है अगर ये चीजें हुई तो। अपने अकॉर्डिंग देख लीजिए, आपको जो सुइटेबल लगे अपना डिसीजन आप खुद कर सकते हो। बाकी मेरा काम था हर एक डिटेल क्या चल रहा है क्या नहीं, क्या हो सकता है क्या नहीं, हर एक चीज के बारे में आपको बताना दिखाना। बाकी दोस्तों आपको जो सही लगे वो आप कर सकते हो। सो आज के वीडियो को यहीं पे क्लोज करते हैं, बहुत जल्द नेक्स्ट वीडियो मिलेंगे, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।